नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोसों आपको बता दे कि 12 जून के शुब दर्श बजे शे जिया दोसों यह शुमे शे आपके जून काल में भगवान शुरी देब की शुर्बाज शे तीन बड़े महत्पुन बदलाव होने वाले हैं जया दोसों दर्श बजे आपकी जानकारी के लिए बता दे कि यह शुमे रभीवार का दिन होगा अर्थाद भगवान शुर्देव का दिन होगा और इनके शाथ ही यह शुमे जो गरों की श्तित्य होगी जो इसमें जो सुभीयोग पन रहे हैं इनके कार्म दोस्तों बहुत की गजब का श्रयोग बन रहे हैं और इनमें आपको बहुत शारे लाव दिखने को लेंगे जया दोस्तों आपको बढ़ा दें कि यह शुमे जो गरों की श्तित्य होगी इनके शाथ आपको श्रिप एक कार्यों को करना है और आप देखें कि आपका श्रमे बहुती लाबका करी और यह बढहुती बारी रहने वाल इस ऐख वानिस्रेशा उसल्य बाझ बहुती लाबकार श्रिपार्षि आने वाली Ganzi में आब प्र वालीव को शुम्य-बिद्यो बिल्कुल भी मिश्णा करें और शुरूं करने चांब को शृती बाल बाहुत में इरО देक कौन शूर्य कारें आपके लिए बागी चलोंगे और किन चित्रों में कारकर अएंश को लाप की प्राप्ट होगी सुरद्रेश करें बखंज करकाई यह नचर में और पारी प्रमाथ बीडियो को लाइक करके नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथ ये बेल आइकन को प्रेश करके ओल पर स्लेट कर लें तो आई दोस्तों वीडियो को प्राहरुं करते हैं दोस्तों यश्मी किसी भी मुश्की जित्री को सोच समझ कर तथा शांती पुन तरीके से सुलजाने का प्रयाश करें दोस्तों अध्यात्मी को अफिर धार्मिक क्यारियों के प्रति आपका यश्मी रूजान भी बढ़ेगा घर में अमानों की चहल पल भी रहेगी ता अफशी मेल मिला आप सब को खुशी देगा अगर आपके शाओ धनि को बाद करें तो दोस्तों यश्मी घर में किसी वरिश्वक्ति के स्वास्त को लेकर कुछ चिंता रह सकती है यश में दूसरों की नीजी मामलों में किसी परकार का हस्तिवे अत्षेप ना करें और ना है कोई उन्हें शला दें अनिता आप बेठे बिठाए मुझे बाद में अभी आप पढ़ सकते हैं यश में आपको बता दें कि पत्तितीम पर वर्चसों बना कर रखने के लिए आपको अपने निरले पर अटल रहना होगा शम्वाद से कुछ बातें सुलस सकती हैं इसलिए शही तरीके से बात करने का धंग आपको इसमें अपनाने की अत्यान ताहुशकता होगी अपने गुष्य पर इसमें आपको काबू करना चाहिए इसको प्राण दोस्तों यह शम्वे आपके लिए समयोंगे आपके दिंचरह के लिए समयोंगे यह तोस्तों आपको बता दें इसको प्रांद दोस्तों ध्यान रखें कि किसी नईतिकी मित्रिया फिर पड़ोशी के साथ छोटी सी बात को लेकर शम्मद भिगर सकते हैं शंतान को कोई जिद्धी या पिर अड़ियल रवाया आपके लिए चिंता का कारण भी बनेगा प्रांद दोस्तों आपको बता दें कि याश्मे आपको गुष्य के बजाए श्रियम से काम लेना चाहिए वो में शमंदी कारियों में अधिक लाप की उम्मिद याश्मे आप ना करें इसको प्रांद दोस्तों याश्मे आपके लिए समोंगे आपको बता दें कि काफी दुनों से आपको कुछ चिंताएं सता रही है लेकिन उनको दूर करने के प्रत्न भी यश में आपके दोरा किये जाएंगे इनके बज़ेशे पस्तितियों में आपको बदला भी नजर आएगा दोस्तों यश में जिवन सेली को ठीक से बना कर हर काम को कितना वक्त देना है यह आपको तई करना होगा जिसे समस्याओं को सुझाने के लिए आप शबल भी रहेंगे इसको बराण दोस्तों यश में आपके लिए समयोंगे आपके दिंचरे के लिए समयोंगे दोस्तों आपको बता दे कि यश में रुके हुए या पिर उधार दी हुए पेशे भी आपको वापस मिल सकते हैं बहुत ही असान तरकेशे इसलिए दोस्तों आर्थी गतितियों पर अपना ध्यान विशेश रुप से केंदरित रखें आप अपनी वाक पटूता तदा कारेश शमता दोरह किशी भी काम को निकालने में शक्षम रहेंगे इसको बरादे दोस्तों किसी-किसी समय अकारण ही मन में निराशा और नकार्व वीचार भी आपको महसूल होगा हलांकि दोस्तों यह आपका भ्रम ही होगा यश में दुसरों के व्यक्तिकत मामलों में बिलकुल अगरे अनि था आपकी मान आने होशकती है इसकी इस्तिती बन सकती है इसको बरादोस यह आपको बता दे कि कुछ देर तक लोगों से दुरियां बना कर रखकर अकेले में वक्त बिताना यह में आपको आनद देगा जिसके वज़से आपके जो भी प्रोजेक्ट थे उसके कोशिशी से जारी रहेंगे इसको बरादोस यह में कुछ देर तक लोगों से दूरी बना कर अकेले में वक्त बिताना आपको पसंद रहेंगा जिसके वज़से आपके जो भी प्रोजेक्ट थे उसके बारे में सोच़कर कुछ नेरले भी आपने काल पाएंगे कला के पश्तिती जो भी ग्रह स्थिती है बैतर रहने वाली है कि जी राजनीति यह प्रवाव शाली व्यक्ति दोवारा आपको कोई महत्पुन भब्धी यह में हाशिल होने वाली है दोस्तों आपको बदा दें कि नईदिके शमद्धों के शाहत में जो तिधा आपशी वीचारों को आधान परदान दिंचरिया में कुछ शकारतमक परिवर्दन भी लाएगा दोस्तों यश्मीर बात का आपको ध्यान रखना चाहिए आपकी कोई भी युजना सरावजिनिक ना हो अनिता दोस्तों बनते कामों में भी रुकावट आशकती है इस बात पर आपको यश्मीर गौर करना चाहिए दोस्तों आपको बता दे कि युजना वर्ग में जो भी फालतू के काम है उनसे दूर रहे इसे दोस्तों अपने श्मी को बरवाद ना करती अपने भाश्मीर रुक परिका में आप श्मी को लगाए दोस्तों ये आपके लिए बहुत भी महत्पूर शावित होंगे और रश्क प्राम दोस्तों यश्मी आपके लिए उसे महोंगे आपको बता दे कि गुच बातें आप अपने व्यक्तिका दाइरे में ही रह करी करें क्योंकि दोस्तों अधिक रिक्ष लेना ये आपके लिए नुक्षान का कारण भी हो सकता है प्रस्तिती और आपके निगले का परिणाम बेना जाने ही आप आगे बढ़ रहे हैं जिसकी वज़र ची आपके आश पास की लोगों की तकलीब का शामा भी आपको करना पर सकता है इसको बरांदोस्तों नेगर आपकी केरेरिक लेकर बादे कर अर्थात आपके वाय उफशाह की तो दोस्तों ये शमे फॉनकल दोवरा कोई वयव शाय की सूचना आपको परापत हो सकती है जो अने वाले शमे में आपके लिए फाइदमन शायवद होंगी प्रन्तों दोस्तों आपको बदा दें कि मार्केटिक समधिक कारियों में बहुत सदकतार रखनी जली होगी और फिश में ध्यान रखें कि जराश्ची गलती बहुत शोपीर अधिकारियों की नराजगी सेहन करने पर सकती है शाथी दोस्तों काम से सम्दित बातों में कायदिश से सम्दित तकलीफ हो शकती है इसको पराद दोस्तों येश में आपके केरेट के लिए जो समय होंगे आपके वयशाय के लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बता दें कि वयशाय में नए प्रस्ताव भी आपको प्राप्त होंगे समय अनुकूल होगा दोस्तों आपको बतादें कि भरोशे मंद पार्टियों से आपको नई ओर्डर भी यश में प्राप्त हो सकते हैं शाथी दोस्तों यश में सरकारी नोकरी में तबातले समंदी कोई मन मुताबिश उप समचार भी आपको प्राप्त हो सकता है जिसे दोस्तों आपका मन भी यश्मे गदगद रहेगा इसको प्रांद दोस्तों यश्मे आपके वाईशाई के लिए समय होगे आपको बता दे कि दोस्तों वाईपार में पिछले कुछ शमे से जो भी गदवियां रुकी भी थी यश्मे उन्हें दोबारा कारी रुक देने का उच्चित समय आ गया है प्रांद दोस्तों आरतिक देती में किसी परकार के नुक्षान होने की अशंका भी बनाई है दोस्तों आपको बता दे कि यश्मे मरतमान वाईशाय के अलावा कुछ अन्य छेतरों में आपका ध्यान रहेगा दोस्तों यश्मे नयोपल अबधी भी आपको बना रहेगा और ये जो समय होंगे बहुत भी बहतरी शमयों में से एक समय होगा द्यान रखे कि कुछ लोग आपकी वे नमरता का गरत फायदा भी उठा सकते हैं या पर इनका प्रयाश कर सकते हैं तो दोस्तों इन लोगों से यश्मे आपको बचना चाहिए केवल काम से समधित बातों पर ही आपको पूरी तरशे द्यान देना पी चाहिए इश्कुप्रान दोस्तों इसमे अगर आपकी लव लाइफ को लेकर बात ने अर्था था था आपके पारिवर जोन की तो दोस्तों इसमे जिवल साथी के शाथ संबन्द आपके लिए बहुत ही मैदूर रहेंगे और रजया था अमध परमोद में आपका श्मे वोईतित है इश्कुप्रान दोस्तों इसमे आपके लव लाइफ प्लीज रहोंगे आपको बदाते कि घर की किसी भी श्मच्या को आपस में बेट करी सुझाने का प्रयाश करें इसे दोस्तों वातारण बहुत ही अच्छा रहेगा प्रेम श्मच्चों में बहुत इसमय वहती दालें इसको बादो सो यश्मे आपके लाइफ के लिए आपके पारिवरिक जीवन के लिए आपको बता दें कि जीवन साती के शाथ समयां में तो मदुगता रहेंगी प्रेम शमच्चों में भी लपरवाई होने के विज़से खटास उत्पन हो सकति तो समयां बीद दूरि भी रह सकती है याश में उनका उचित्त इलाज लेना आपके लिए बहुत ही जर्य होगा और इसको प्राव दोस्ते याश में आपके स्वास करीज़ समोंगे आपके हेल्थ करीज़ समोंगे दोस्तों आपको बता दे किसी परकार की इंपेक्शन होने की बीस्तिती बन रही है शाथी दोस्तों जोडों में दर्द या फिर वाई विकार भी आपको परिशान कर सकती है इसको प्राव दोस्तों याश में आपके हेल्थ करीज़ समोंगे आपके स्वास्त करीज़ समोंगे दोस्तों किसी भी परकार की रिक्स लेने की परविर्टी से आपको दूर रहना चाहिए किसी दुरगटना की असंका भी बन रही है यज में आपको वहन का परियोग नहीं करना चाहिए